रहूल गांदी की भारच जोड़ो यात्रा ये इंडी आलायंस तोड़ो यात्रा हो रही है क्या बंगाल में ममता दीदी को तोड़ा, अकिले सिंह का स्टेटमेंट पड़ा की हम इनको BCM करेंगे उनको मतलब वो नितिष तोड़ो रहे हैं क्या, ये पता नहीं चला कि रहूल बीजेपी पर है बीजेपी के कद्दावर नेता बिहार प्रभारी विनोद तावडे पत्ना में इस समय कैम्प कर रहे हैं और लगातार भाजपा नेताओं से बात्चित कर रहे हैं भाजपा नेताओं से मिलने के बाद विनोद तावडे जब बाहर निकले तो पत्रकारों ने उनसे बाचित करने की कोशिश की विनोत दावरे ने कहा कि बीजेपी की बैठक लोकसभाद चुनाओ को लेकर है कि किस तरह से हम अपनी तयारी पूरी करें और कहा किस तरह से चुनाओ लड़ना है और उसके लिए क्या तयारी बाकी है इसके लिए आज की बैठक बुलाई और इसी को लेकर बीजेपी लगातार बैठक कर रही है विनोत दावरे से जब पूछा गया कि इस बारे में आपका क्या कहना है तो उन्हों ने कहा कि राहुल गांधी की नयायात्रा लगता है इंडी तोड़ो यात्रा बन गई है जैसे ही राहुल गांधी ने यात्रा शु कि भीनों दावड़े क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए जाए बीश में रहे हैं कि आज भारतिय जनता पार्टी बिहार के कि प्रदेश कार्य समीति सभी सांसद और सभी विदायकों की बैटक है कि उसमें लोगसभा प्रवास लोगसभा चुनाओं को मद्य नदर रखते में जो चीजे राष्ट्रियस तरपर पार्टी ने तैए किये वो बिहार में कैसे होगी क्या होगी सांसदों के अपने क्षेतर में उन्हें क्या करना है विदायकों का लोगसभा में कैसे योगदान रहेगा इन सब बातों को लेकर आज चर्चा होगी मौजुदा बिहार की जो राज्टी खालात है उस पर क्या आप लोगसभा मौजुदा पर यह कह सकता हो कि राहूल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा यह इंडी आलाइंस तोड़ो यात्रा हो रही है क्या बंगाल में ममता दीदी को तोड़ा यहां पर उनके प्रदेश अ जोड़ो है यह इंडी आलाइंस तोड़ो यात्रा है तो चलिए विनोत तावड़े ने राहूल गांधी पर करारावार किया है उन्होंने कहा है कि उनकी यात्रा इंडी तोड़ो यात्रा बनके रह गई है अब देखना दिल्चस्प होगा कि क्या बिहार में भी इंडी यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें